गुड इवनिंग फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। मेरा नाम है दिनेश और आप देख रहे हैं koundal views यूट्यूब चैनल। स्वागत है आपका मेरी एक न्यू वीडियो में, जिसमें हम बात करने वाले हैं Numaligarh Refinery Limited की तरफ से निकाली गई रिक्रूटमेंट के बारे में। Numaligarh Refinery Limited की तरफ से रिक्रूटमेंट नोटिस आउट किया गया है वेरियस वैकेंसीज के लिए। कितनी यहाँ पे टोटल वैकेंसीज निकाली गई हैं, उसके अलावा सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं या नहीं, कंप्लीट डिटेल में बात करने वाले हैं इस वीडियो में। तो वीडियो को एंड तक वॉच करें और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट के लिए। डेली ऐसी लेटेस्ट जॉब अपडेट आपको प्रोवाइड की जाती हैं इस चैनल पर ऑफिशियल नोटिस के साथ में। तो इसी के साथ में करते हैं वीडियो को शुरू। बात करें ऑफिशियल नोटिस की तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये Numaligarh Refinery Limited की तरफ से निकाला गया ऑफिशियल नोटिस है, जिसका कि एडवर्टाइजमेंट नंबर आपको यहाँ पे दिया गया है। आप इसको उनकी Official Website पर जाकर भी चेक कर सकते हैं। उसके अलावा बात करें यहाँ पे Numaligarh Refinery Limited की, तो Numaligarh Refinery Limited जो है वो आपकी ऑयल इंडिया लिमिटेड की सब्सिडरी है। उसके अलावा ये Miniratna public sector undertaking company है, जो कि आपकी ministry of petroleum and natural gas के अंडर आती है। उसके अलावा बात करें यहाँ पे तो यहाँ पे सारे डिटेल्स आपको दी गई हैं, आप यहाँ पे ब्रीफली इसको पढ़ सकते हैं। बात करें यहाँ पे डिटेल ऑफ वैकेंसीज के बारे में, तो यहाँ पे जो आपकी वैकेंसीज रहने वाली हैं वो आपकी ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग की रहेंगी, जिसमें कि आपकी सिविल ब्रांच में रहेगी, मैकेनिकल में रहेगी, उसके अलावा इंस्ट्रूमेंटेशन में रहेगी, इलेक्ट्रिकल में आपकी रहेगी एंड केमिकल में आपकी रहेगी, कंप्यूटर साइंस में रहेगी, आपकी यहाँ पे मेट्रोलॉजी में रहेगी। उसके अलावा जो यहाँ पे पोस्ट रहने वाली हैं असिस्टेंट ऑफिसर की रहेगी, जो कि आपकी कमर्शियल ट्रेनिंग की रहने वाली है एंड असिस्टेंट अकाउंट की ऑफिसर के लिए रहेगी। तो यहाँ पे आप सारी डिटेल्स देख सकते हैं। टोटल वैकेंसीज आपको यहाँ पे दी गई हैं। ग्रेजुएट सिविल के लिए 6 वैकेंसीज दी गई हैं, ग्रेजुएट इंजीनियर आपके मैकेनिकल के लिए 20 वैकेंसी रहेंगी, आपके इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियर के लिए यहाँ पे 11 वैकेंसीज रहेंगी, 8 वैकेंसीज आपकी यहाँ पे रहेंगी इलेक्ट्रिकल के लिए। उसके अलावा केमिकल में आपकी 10 वैकेंसीज रहेंगी। उसके अलावा आपकी कंप्यूटर साइंस में 5 वैकेंसीज रहेंगी, आपकी मेट्रोलॉजी में इसकी 1 वैकेंसी रहेगी एंड आपकी यहाँ पे कमर्शियल ट्रेनिंग के लिए 3 वैकेंसीज रहेंगी एंड 2 वैकेंसीज आपकी रहेंगी अकाउंट ऑफिसर की। उसके अलावा बात करें तो जॉब आपको ग्रेड जो यहाँ पे दिया गया है ई टू ग्रेड आपका रहेगा ग्रेजुएट ट्रेनिंग इंजीनियर के लिए एंड ई वन ग्रेड आपका रहेगा यहाँ पे असिस्टेंट ऑफिसर के लिए एंड असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर के लिए। उसके अलावा आपके यहाँ पे बैकलॉग वैकेंसीज आपको दी गई हैं, करंट रिजर्वेशन आपको यहाँ पे दिए गए हैं, आप डिटेल में इसको चेक कर सकते हैं कौन-कौन सी वैकेंसीज आपकी किस कैटेगरी में दी गई है। अपनी कैटेगरी के हिसाब से आप यहाँ पर वैकेंसीज देख सकते हैं।
बात करें आपके डेट्स की तो यहाँ पे जो आपकी इंपॉर्टेंट डेट्स रहने वाली हैं 24 सात 2021 से आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं एंड आपकी लास्ट डेट यहाँ पे रहेगी तेरह आठ दो हज़ार इक्कीस। जो भी आपकी ये डेट्स रहने वाली हैं वो आपकी यहाँ पे ऑनलाइन प्रोसेस में रहेंगी। ऑनलाइन एप्लीकेशन के थ्रू आपको यहाँ पे अप्लाई करना है चौबीस सात दो हज़ार इक्कीस से तेरह आठ दो हज़ार इक्कीस तक। उसके अलावा बात करें यहाँ पे डिटेल्स ऑफ एजुकेशन की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी यहाँ पे आपकी एजुकेशन रहने वाली हैं वो आपकी एक सात दो हज़ार इक्कीस से पहले पहले कंसीडर की जाएंगी। बात करें यहाँ पे आपकी ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग सिविल के लिए तो यहाँ पर आपकी फर्स्ट क्लास जो है वो इंजीनियरिंग होनी चाहिए सिविल इंजीनियरिंग में। फोर इयर्स का फुल टाइम आपका यहाँ पर कोर्स होना चाहिए। उसके अलावा आपका ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग मैकेनिकल की बात करें, यहाँ पर मैकेनिकल की इंजीनियरिंग आपकी होनी चाहिए। 65% मार्क्स आपके सभी डिग्रीज के लिए मांगे गए हैं। इंस्ट्रूमेंटेशन की बात करें तो यहाँ पर फर्स्ट क्लास डिग्री आपकी यहाँ पर होनी चाहिए इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग की। उसके अलावा इलेक्ट्रिकल में बात करें तो फर्स्ट क्लास डिग्री आपकी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में होनी चाहिए। आपकी केमिकल की बात करें तो केमिकल इंजीनियरिंग में डिग्री आपकी होनी चाहिए। कंप्यूटर साइंस में आपकी यहाँ पर इंजीनियरिंग होनी चाहिए फर्स्ट क्लास डिग्री 65% मार्क्स के साथ में। उसके अलावा मेट्रोलॉजी की बात करें, यहाँ पर भी आपकी डिसिप्लिन जो रहेगा मेट्रोलॉजी रहेगा एंड उसके अलावा मेट्रोलॉजी एंड मटेरियल्स इंजीनियरिंग रहेगा। उसके अलावा बात करें यहाँ पे अपर एज की तो यहाँ पे थर्टी इयर्स आपकी अपर एज दी गई है। नो एक्सपीरियंस आपको रिक्वायर यहाँ पे दिए गए हैं। फ्रेशर कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छी आपके लिए यहाँ पे वैकेंसीज रहने वाली हैं फ्रेशर कैंडिडेट के लिए। बात करें नेक्स्ट पोस्ट की असिस्टेंट ऑफिसर कमर्शियल ट्रेनिंग के लिए तो यहाँ पर आपकी क्वालिफाइंग डिग्री चाहिए। उसके साथ में टू इयर्स का फुल टाइम आपको पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री आपका यहाँ पर होनी चाहिए। एम कॉम आपने कर रखी है तो अप्लाई कर सकते हैं। अपर एज यहाँ पर आपकी थर्टी टू ईयर्स रहेगी। इसमें भी आपका कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर की बात करें, यहाँ पर सीए आपने कर रखी है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा एसेंशियल यहाँ पर बैचलर डिग्री आपकी होनी चाहिए एनी स्ट्रीम में। उसके अलावा बात करें यहाँ पर तो आपका यहाँ पे जो सिक्सटी परसेंट मार्क्स यहाँ पर होने चाहिए। अपर एज थर्टी टू यहाँ पे दी गई है। थ्री इयर्स का पोस्ट क्वालिफाइंग आपको डिग्री यहाँ पर जो अब होना चाहिए, एक्सपीरियंस रिक्वायर आपका यहाँ पे दिया गया है। यही एक पोस्ट है जिसके लिए आपको एक्सपीरियंस की जरूरत है। बाकी सभी जो भी पोस्ट रहेंगी उसमें आप फ्रेशर कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं। टर्म एंड कंडीशंस की बात करें, यहाँ पे सारी कंडीशंस आपको दी गई हैं, आप यहाँ पर ब्रीफली पढ़ सकते हैं। बेसिक पे स्केल जो आपको दिया जाएगा एंड सीटीसी आपका रहेगा ई टू ग्रेड जो भी आपका रहेगा, जो भी आपका ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग के लिए रहेगा वो आपका यहाँ पे रहेगा फिफ्टी थाउजेंड से लेके एक लाख साठ हज़ार तक एंड आपका सीटीसी यहाँ पे रहेगा सेवनटीन पॉइंट सेवेंटी लाख। उसके अलावा ई वन ग्रेड जो आपका रहेगा अकाउंट ऑफिसर वाली पोस्ट के लिए उसमें फोर्टी थाउजेंड से लेके एक लाख फोर्टी थाउजेंड तक आपका रहेगा एंड इसमें आपका फिफ्टीन पॉइंट टेन लाख आपका सीटीसी रहेगा। काफ़ी अच्छा आपको यहाँ पे पे स्केल दिया जा रहा है। तो जो भी एलिजिबल कैंडिडेट हैं वो फॉर्म को अप्लाई कर लें। उसके अलावा बात करें यहाँ पे तो जो भी यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग के लिए and assistant officer commercial training के लिए, तो यहाँ पे जो ट्रेनिंग रहेगी आपकी पीरियड की वो आपकी वन ईयर्स की यहाँ पर रहेगी। उसके अलावा बात करें यहाँ पर तो यहाँ पे जो आपका वन ईयर्स का ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद में जो आपको यहाँ पे पे स्केल दिया जाएगा वो आपका यहाँ पे ग्रेड रहेगा ई टू का एंड ई वन का ग्रेड आपका रहेगा वन ईयर ट्रेनिंग के बाद में।
उसके बाद में हम यहाँ पे बात करें प्लेसमेंट्स की, तो यहाँ पे प्लेसमेंट्स आप देख सकते हैं, जो आपकी प्लेसमेंट्स रहेगी वो आपकी एनी लोकेशंस रहेगी, डिपार्टमेंट, फंक्शंस, ब्रांच, आपकी कोई भी आपकी लोकेशंस यहाँ पे रह सकती है। जो भी सब्सिडरी इसकी कंपनी है वहाँ पर भी आपकी इसकी प्लेसमेंट रह सकती है। उसके अलावा सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो जो आपका यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा वो आपका सीबीटी यहाँ पे टेस्ट लिया जाएगा, कंप्यूटर बेस्ड आपका टेस्ट रहेगा। उसके बाद में आपका पर्सनल इंटरव्यू लिया जाएगा, ग्रुप टास्क आपका यहाँ पे रहने वाला है शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट का। तो जो भी एलिजिबल कैंडिडेट हैं वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। कंप्यूटर टेस्ट जो आपका रहेगा वो आपका फोर सेक्शन में यहाँ पे रहने वाला है। वन सेक्शन आपका रहेगा जिसमें टेक्निकल आपसे पूछा जाएगा, प्रोफेशनल नॉलेज आपका यहाँ पे रहेगा। उसके अलावा सेक्शन बी में जनरल नॉलेज करंट अफेयर रहेगा। सेक्शन थ्री में आपका यहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज रहेगी एंड सेक्शन डी जो आपका रहेगा रीजनिंग एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी रहेगा। उसके अलावा 75% वेटेज जो आपको दी जाएगी, सॉरी 80% वेटेज आपकी यहाँ पे रहेगी जो आपकी सेक्शन ए के लिए रहेगी, 20% वेटेज आपकी यहाँ पे बाकी सेक्शन के लिए रहने वाली है। तो जो भी यहाँ पे टेक्निकल कैंडिडेट हैं वो आपका टेक्निकल नॉलेज है वो काफ़ी अच्छा यहाँ पर होना चाहिए, प्रोफेशनल नॉलेज आपको होना चाहिए, तो काफ़ी अच्छा आपके लिए यहाँ पे फ़ायदा रहेगा क्योंकि सेक्शन वन जो रहेगा वो 80% मार्क्स के साथ आपका यहाँ पे रहने वाला है। उसके अलावा आपका स्क्रोलिंग मॉडल की यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे सीबीटी टेस्ट जो आपका रहेगा 85% वेटेज के साथ में रहेगा। ग्रुप टास्क आपका यहाँ पे 5% वेटेज के साथ में रहेगा। पर्सनल इंटरव्यू आपका 10% वेटेज दिया जाएगा एंड फाइनल स्कोर जो आपका रहेगा वो आपका कंबाइंड स्कोर रहेगा जो कि आपका CBT, group task plus interview आपका रहेगा। उसके बेसिस पे आपकी यहाँ पे सिलेक्शन की जाएगी। सिक्योरिटी बॉन्ड की बात करें तो यहाँ पे जो आपका सिक्योरिटी बॉन्ड रहने वाला है वो आपका यहाँ पर आप देख सकते हैं आर एस आपका तीन लाख रुपीज़ यहाँ पे रहेगा। आगे बात करें एप्लीकेशन प्रोसेस की तो यहाँ पर आपको जो फॉर्म अप्लाई करना है वो ऑनलाइन मोड से रहेगा, जिसकी स्टार्टिंग डेट चौबीस सात रहेगी एंड तेरह आठ दो हज़ार इक्कीस इसकी लास्ट डेट रहेगी। आपको इनकी Official Website पर जाकर फॉर्म को अप्लाई करना है। कैरियर सेक्शन में आप जाओगे, वहाँ पे करंट ओपनिंग में जाओगे तो वहाँ से आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसका आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके आप डायरेक्टली फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। जो जो डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर अपलोड करने हैं वो सारे डिटेल्स में आपको यहाँ पे दिए गए हैं, आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। बात करें यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस की तो यहाँ पे जो आपकी एप्लीकेशन फ़ीस रहने वाली है वो आपकी फाइव हंड्रेड रुपीज़ रहेगी, जो कि आपकी जनरल कैंडिडेट के लिए, ओबीसी कैंडिडेट के लिए एंड एनसीएल के लिए, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए रहेगी। उसके अलावा एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे कोई भी फीस नहीं रहेगी। उसके अलावा बात करें यहाँ पर तो जो भी आपकी यहाँ पे फीस रहेगी वो आपकी नॉन रिफंडेबल रहेगी किसी भी सर्कमस्टांसेस में। तो सारे डिटेल्स आपको यहाँ पे दी गई हैं, बाकी का आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। पेमेंट मोड आपका ऑनलाइन मोड रहेगा, क्रेडिट कार्ड के थ्रू, वैलेट के थ्रू, डेबिट कार्ड के थ्रू, यूपीआई, नेट बैंकिंग के थ्रू आप पेमेंट कर सकते हैं। उसके अलावा बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी इनके टोल फ्री नंबर दिए गए हैं, आप इन पे कॉन्टैक्ट करके पूछ सकते हैं। आपको कोई भी प्रॉब्लम्स आती है फॉर्म को अप्लाई करने में या कोई भी आपको दिक्कत आती है तो यहाँ पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।
उसके अलावा बात करें तो इसका ऑफिशियल नोटिस आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप GKY Dinesh sir पे मिल जाएगा, जिसका कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। वहां से जाके आप डायरेक्टली जो है वो पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, और आज की इन्फॉर्मेशन आपको इंपॉर्टेंट लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें, और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट के लिए। डेली ऐसी लेटेस्ट जॉब अपडेट आपको प्रोवाइड की जाती हैं इस चैनल पर ऑफिशियल नोटिस के साथ में। तो, तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, good bye, take care.